Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी Jharkhand Gk GS का प्रैक्टिस सेट 15। इससे पहले मैं 14 प्रैक्टिस सेट करवा चुकी हूँ। आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 15, जिसमें हमारा टारगेट रहेगा 400 प्लस क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाना। यह प्रैक्टिस सेट, यह सेशन Jssc Cgl के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Jssc Cgl के लिए स्पेशल है। साथ ही अगर आप झारखंड की किसी भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, Jharkhand police, SI, constable, forest guard की तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी एग्जाम्स के लिए भी आपको काफ़ी इस सेशन से लाभ मिलेगा। उन सभी एग्जाम्स को भी देखते हुए क्वेश्चन को सिलेक्ट किया गया है, क्वेश्चन को कलेक्ट किया गया है। तो इस सेशन को देखना ना भूलें, ज़रूर देखें और अपनी तैयारी करते रहें। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सबसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि इसी तरह से झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास आपको हमेशा आ, मिलते रहे और जब भी मैं क्लास अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो अब मैं क्लास को स्टार्ट करती हूं समय का बचत करते हुए। आज का हमारा सेशन है Jharkhand Gk GS का प्रैक्टिस सेट 15। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन में, किस जनजाति के लोगों द्वारा सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया शुरू की गई? Option A Santhal, option B Oraon, option C Ho, option D Munda. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Ho जनजाति के लोगों के द्वारा ही सबसे पहले झारखंड राज्य निर्माण की प्रक्रिया की शुरुआत की गई। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका हो जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, निम्न में से किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान मुक्ति वाहिनी सेना का गठन किया? Option A Thakur Vishwanath Sahdev, option B Kunwar Singh, option C Amar Singh, option D Bhawani Singh. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. सन अठारह सौ सत्तावन में जो विद्रोह हुआ, सैनिक विद्रोह, उस समय झारखंड के ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव के द्वारा मुक्ति वाहिनी सेना का गठन किया गया, जिसके संस्थापक कौन थे? तो संस्थापक इनके थे ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव और इनके सेनापति थे पांडे गणपत राय।
इस मुक्ति वाहिनी सेना का सेनापति बनाया गया पांडे गणपत राय को और इसके संस्थापक थे आपका ठाकुर विश्वनाथ शाहदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के रामगढ़ में कांग्रेस का एकमात्र अधिवेशन का आयोजन किया गया था, यह कौन सा अधिवेशन था? ऑप्शन ए पचासवां, ऑप्शन बी इक्यानवा, ऑप्शन सी बावनवा, ऑप्शन डी तिरपनवा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer. तिरपनवा अधिवेशन जो था वह झारखंड के रामगढ़ में उसका अधिवेशन किया गया था और एक ही अधिवेशन जो है झारखंड में हुआ था। ये कौन सा अधिवेशन था? तो तिरपनवा अधिवेशन था। और कब हुआ था? तो सन 1940 ईस्वी में तिरपनवा अधिवेशन झारखंड के रामगढ़ में हुआ था और इनके अध्यक्ष थे, इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे अबुल कलाम आज़ाद। अबुल कलाम आज़ाद की अध्यक्षता में सन 1940 ईस्वी में तिरपनवा अधिवेशन झारखंड के रामगढ़ में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विद्रोह को हुल विद्रोह के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए हो विद्रोह, भूमिज विद्रोह, पहाड़िया विद्रोह, संथाल विद्रोह। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer. Santhal विद्रोह को ही हुल विद्रोह के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, प्रथम संथाली शब्दकोश पर vocabulary of the Santhali language के रचनाकार कौन थे? क्वेश्चन क्या कर रहा है कि प्रथम संथाली शब्दकोश जो था, प्रथम संथाली डिक्शनरी था vocabulary of the Santhali language, तो इस संथाली लैंग्वेज के रचनाकार कौन थे? इस डिक्शनरी के रचनाकार कौन थे? Option A P O Warding, option B Sakharam Ganesh Devaskar, option C Campbell, option D E L Paksule. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer, E L Paksule is right answer. Next question है, झारखंड में वर्षा का मुख्य स्रोत है? ऑप्शन ए बंगाल की खाड़ी की शाखा, ऑप्शन बी अरब सागर की खाड़ी की शाखा, ऑप्शन सी भूमध्य सागर की खाड़ी की शाखा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. Jharkhand में वर्षा का मुख्य स्रोत है आपका बंगाल की खाड़ी की शाखा। बंगाल की खाड़ी की शाखा से ही झारखंड में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुमार, राढ़ू, कांची, खरकई एवं संजय किसकी सहायक नदियां हैं? ऑप्शन ए ब्राह्मणी, बराकर, स्वर्णरेखा, दामोदर। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Swarnarekha नदी की सहायक नदियां हैं जुमार, राढ़ू, कांची, खरकई एवं संजय। ये सभी नदियां जो है स्वर्णरेखा नदी की सहायक नदियां हैं। तो अब हम लोग थोड़ी सी स्वर्णरेखा नदी के बारे में बात कर लेते हैं। स्वर्णरेखा नदी कहाँ से निकलती है? तो स्वर्णरेखा नदी आपका रांची के नगड़ी गांव से निकलती है। कहाँ से निकलती है? स्वर्णरेखा नदी आपका रांची के नगड़ी गांव से निकलती है और कहाँ जाके मिल जाती है? तो ये बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाती है। खास बात यह है कि झारखंड की एकमात्र ऐसी नदी है स्वर्णरेखा नदी जो कि स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्मो एवं अय्यर बांध किस नदी पर है? ये दो बांध हैं जो कि कौन सी नदी पर है? Option A Damodar, Bokaro, Barakar, Swarnarekha. तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number A is right answer. Vermo एवं अय्यर बांध जो है आपका दामोदर नदी पर बना हुआ है। पिछले क्वेश्चन में तो हम लोगों ने जाना स्वर्णरेखा नदी के बारे में, अब हम लोग जानते हैं थोड़ा सा दामोदर नदी के बारे में। दामोदर नदी आपका निकलती है लातेहार के टोरी क्षेत्र से, लातेहार के टोरी क्षेत्र से निकलती है। और इसकी मुहाना कहाँ है? तो इसकी मुहाना है हुगली नदी। हुगली नदी में जाकर दामोदर नदी मिल जाती है। दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है और झारखंड की सबसे प्रदूषित नदी मानी जाती है। तो इतना तो हम लोगों ने दामोदर नदी के बारे में जाना। अब आप लोगों से हमारा एक क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। जिस प्रकार से हम लोगों ने स्वर्णरेखा नदी की सहायक नदियों के बारे में जाना, तो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि दामोदर नदी की कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं। क्वेश्चन रहेगा आपका, दामोदर नदी की सहायक नदियां कौन-कौन सी सहायक नदियां हैं, उन सभी सहायक नदियों का नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड में कृषि कार्य में कितने प्रतिशत भूमि का उपयोग होता है? Option A thirty five percent, option B thirty percent, option C twenty percent, option D है ट्वेंटी थ्री परसेंट।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। डी में आपका क्या था? 23% था। झारखंड में कृषि कार्य में 23% जो है भूमि कृषि कार्यों में उपयोग किया जाता है, कृषि किया जाता है 23% भूमि पर। जबकि झारखंड के कुल 75% जनसंख्या जो है कृषि कार्यों में लगे होते हैं, कृषि कार्य करते हैं, कृषि पर निर्भर करते हैं। कुल जनसंख्या का 75% जनसंख्या जो है कृषि कार्य में निर्भर है। और झारखंड के कुल क्षेत्रफल का मात्र 23% भूमि पर ही कृषि कार्य किया जाता है। कितने? तो आपके 23% भूमि पर झारखंड में कृषि कार्य किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारसनाथ अभ्यारण्य की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए 1980, 1981, 1982, 1983। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number B is right answer. Parasnath अभ्यारण्य की स्थापना सन 1981 ईस्वी में हुई है और कहाँ है? तो ये आपका गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में है। और आप लोग पारसनाथ पहाड़ी के बारे में तो जानते ही होंगे कि झारखंड की सबसे ऊंची पहाड़ी जो है वह है आपका पारसनाथ पहाड़ी। ये केवल झारखंड के ही नहीं बल्कि झारखंड और बिहार दोनों का सबसे ऊंची पहाड़ी जो है आपका पारसनाथ पहाड़ी है। और ये पारसनाथ अभ्यारण्य भी आपका गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में स्थापित है। सन 1981 ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिकनी कोयला परियोजना झारखंड के किस जगह में स्थित है, यानी कि कौन से जिले में स्थित है? ऑप्शन ए रांची, लातेहार, जमशेदपुर, पलामू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B is right answer. Sikni कोयला परियोजना जो है यह आपका लातेहार डिस्ट्रिक्ट में स्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रोमियम का मुख्य उत्पादन जिला है? ऑप्शन ए पश्चिमी सिंहभूम, हजारीबाग, रांची, धनबाद। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer, यानी कि पश्चिमी सिंहभूम में आपका क्रोमियम का मुख्य उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, एन एच थर्टी थ्री सड़क की झारखंड में कुल लंबाई कितनी है? एन एच थर्टी थ्री जो है झारखंड की सबसे लंबी आ, सड़क है और इसकी कुल लंबाई कितनी है? ऑप्शन ए 300 किलोमीटर, 333.50 किलोमीटर, 383.2 किलोमीटर या फिर 400 किलोमीटर। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number B is right answer.
यानी कि झारखंड के एन एच थर्टी थ्री सड़क सड़क जो है उसकी लंबाई है तीन सौ तैंतीस पॉइंट फाइव जीरो किलोमीटर। ये कहाँ से कहाँ तक जाती है? तो ये बरही के हजारीबाग के बरही से बहरागोड़ा तक जाती है। बहरागोड़ा आपका पूर्वी सिंहभूम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, जनगणना 2011 के न्यूनतम आंकड़ों के अनुसार किस जिले किस जिले में न्यूनतम जनसंख्या पाई जाती है? अर्थात सबसे कम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? ऑप्शन ए रामगढ़, चतरा, खूंटी, लोहरदगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number D is right answer. यानी कि वर्ष 2011 के जनगणना के अनुसार झारखंड में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला आपका लोहरदगा है। ये तो हो गया सबसे कम जनसंख्या। सबसे अधिक जनसंख्या कहाँ है? तो आपका रांची डिस्ट्रिक्ट में है। झारखंड की राजधानी रांची में सबसे अधिक जनसंख्या निवास करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जदुर किस प्रकार का नृत्य है? ऑप्शन ए एकल नृत्य, ऑप्शन बी सामूहिक नृत्य, ऑप्शन सी पेशेवर नृत्य, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इस क्वेश्चन का सही उत्तर है आपका option number B is right answer. Jadur नृत्य एक प्रकार का सामूहिक नृत्य है और ये कब किया जाता है? तो सरहुल के अवसर पर जदुर नृत्य किया जाता है। अगला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन में, निम्न में से किस वाद्य वाद्य की आकृति कढ़ाई जैसी होती है? क्या कर रहा है, कौन से वाद्य है, वाद्य यंत्र है जिसकी आकृति जो है कढ़ाई की जैसी होती है? ऑप्शन ए सींगा, मांदर, ढोल, धमसा। तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा आपका option number D is right answer. यानी धमसा जो वाद्य यंत्र है इसकी आकृति होती है एक कढ़ाई की जैसी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संथाल जनजाति में दीक्षा संस्कार को किस नाम से पुकारा जाता है? ऑप्शन ए चाचो छठियार, छठियार, कोटा छठियार, जन्म छठियार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number A is right answer. यानी कि संथाल जनजाति में दीक्षा संस्कार को चाचो छठियार के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज की स्थापना कब हुई है? ऑप्शन ए 1955, 1964, 1974, 1991। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number B is right answer, यानी कि महात्मा गांधी कॉलेज की स्थापना सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में पूर्वी सिंहभूम में की गई है। पूर्वी सिंहभूम के जमशेदपुर में एमजीएम कॉलेज स्थापित है। महात्मा गांधी मेडिकल कॉलेज को हम लोग शॉर्ट में एमजीएम के नाम से जानते हैं। एमजीएम कॉलेज कहाँ आपका स्थापित है? मेडिकल कॉलेज, तो ये आपका है जमशेदपुर में, सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है और ये आज का लास्ट क्वेश्चन है आपका, जगन्नाथ मंदिर की ऊंचाई कितनी है? फर्स्ट ऑप्शन है बिरासी feet, option B 96 feet, option C 100 feet, option D इनमें से कोई नहीं। तो जगन्नाथ मंदिर की ऊंचाई जो है कितनी है? तो वह है 100 फीट। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा आपका option number C is right answer. Jagannath मंदिर की ऊंचाई 100 फीट है। ये जगन्नाथ मंदिर झारखंड में कहाँ है? तो झारखंड के रांची डिस्ट्रिक्ट में आपका जगन्नाथ मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण एनी शाह के द्वारा किया गया था। एनी शाह के द्वारा सन सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी में यानी 1691 ईस्वी में एनी शाह के द्वारा रांची में जगन्नाथ मंदिर का निर्माण करवाया गया। तो यही रहा आज का लास्ट क्वेश्चन। तो कैसा लगा आज का सेशन, आज का प्रैक्टिस सेट, कमेंट करके बताइएगा। और अगर क्लास हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी हमारी झारखंड से रिलेटेड क्लास देखने को मिले और वो भी अच्छे से तैयारी कर सके। और मैं फिर से एक बार बोलती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि जब भी मैं क्लास अपलोड करूं आपको इसी तरह से झारखंड से रिलेटेड बेहतरीन क्लास हमेशा आपको देखने को मिले और उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।